अन्यनि सुत बंदन करू महाबीर बजलंग तुम करीशाय रगवन्सकी और रहे हमेशा संग तुम रहे हमेशा संग राम की करीशाय सीता की सुदिलाई फेरी गड़ लंकी जराय तो कहें जै दीपकुमारों सुनो दिल ननी हितकारी और सेवक अपनो जान आज सुदिलियो हमारी आए दोस्तों ये गीत जो हम लेकर के आए हैं आपके समक्च MPI स्टूडियो को सोजनिस है इसके रिगॉर्डिंग करता है स्रीमान प्रेम भाईया जी मैं दीपक सास्त्री ये जब सरहत पर एक जवान दुस्मन की गोली खा करके जो अपने प्राण त्याग देता है सहीद होने से पहले पहले अपने दूसरे साथी से कहता है भाईया हमारे घर जाकर के संदेशा पहुचा देना मेरी मैया से मेरी बेहन मेरी पतनी से जाकर के कह देना ये न कहना कि तुम्हारा बेटा इस दुनिया में नहीं रहा जो हम कहें भाई कह देना और रोकर के वो जबान फौजी कहता है भाईया सुनो कि साथी गर जाके मत कहना संकेतो में बतला देना भाई हम इस संसार से जा रहे हैं मगर मेरे घर बालों से संदेशा कह देना भाई यार साथी घर जाके मत कहना संकेतो में बतला देना रोकर कि कहा है भाईया यदि आहल मेरी मया पूछे तो नीचे सी से जुकाई देना मेरी मया पूछे तो नीचे सी से जुकाई देना यदि तक परी मीना समझे है पुरा चाहे भूल दिखाई देना साथी घर जाके मत कहना संकेतो में बतला देना भाईया घर जाके मत कहना संकेतो में समझाई देना मेरी मा को रोने न देना भाईय और बोला है को भीर फोजी यदि आहल मेरी मेहना पूछे तो आँखों ठे अश्रु बाहा देना बाईया मेरी बहर पूछेगी मेरा भाई का तो कहना यदि आहल मेरी मेरी मेरा पूछे तो आँखों ठे अश्रु बाहा देना यदि इतने पर भी ना समझे यदि इतने पर भी ना समझे तो ना की थोड़ दिखा देना बाईया घर जाहते मति खेना तक तो आँखों ठे ना समझे तो आँखों ठे ना तु साथी घर जाके मति कहना सक्के तो में बदलाई देना बैद्या घर जाके मति कहना सक्के तो में बदलाई देना मेरी बैदा मैं बहुच जाती है भाई उसे राखी का इसारा दे करके समझा देना कि भाईया तुम्हारा नहीं रहा है खुले सब्दों में न कहना मेरे भाईया और रोकर के वो बीर जबान कहना है मेरी पतनी मेरी पतनी इसके साथ मेरी साधी अभी अभी हुई थी हम जाने ही वाले थे मगर मुझे क्या पता था कि संसार से मुझे जाना पड़ेगा भाई और बोला यद अहल मेरी पतनी पूछे तो चल ना दीप पुझाए देना यद अहल मेरी पतनी पूछे थो चल ना दीप पुझाए देना यद इसने परवी ना शम्झे यदी इतने परवी ना शम्झे तो चल ना दीप पूछे तो चल ना दीप पूछे देना साथ भी घर जाके मत कहना हंके दो में मतला यदेना अजय को पुछे देना